अभी अभी इस मशहूर सिंगर पर टूटा दुखों का पहाड़, गंभीर एक्सीडेंट में बेटे। साल 2018 Bollywood को एक के बाद एक झटके दिए जा रहा है। कौन कहे इन दुखद खबरों का सिलसिला यही रुक जाए, बजाय इसके तकरीबन रोज ही Bollywood से दुखद खबरें आती ही जा रही हैं। ऐसे में जहां देश अभी एक्टर जितेंद्र पर लगे फर के सदमे से उभर भी नहीं पाया था, वहीं अब आ रही एक खबर के मुताबिक Bollywood के दिग्गज सिंगर उदित नारायण के लाडले बेटे आदित्य नारायण को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। अब ऐसा क्यों हुआ है ये जानने के लिए पढ़िए पूरी खबर। ये रहा पूरा मामला। याद हो तो हाल ही में आदित्य नारायण उस वक्त सुर्खियों में आए थे जब उन्होंने एयरपोर्ट पर केबिन क्रू के एक सदस्य के साथ अभद्र भाषा का प्रयोग और बदतमीजी की थी, लेकिन इस बार मामला थोड़ा ज्यादा संगीन है। बताया जा रहा है कि जिस वजह के चलते आदित्य नारायण को पुलिस हिरासत में लिया गया है वो इसलिए क्योंकि मिली जानकारी के अनुसार आदित्य नारायण ने मुंबई के वर्सोवा सर्कल में एक रिक्शा वाले को टक्कर मार दी, जिसमें रिक्शा वाले सहित उसके यात्री को चोट आई है। मुंबई पुलिस ने आदित्य नारायण को खिलाफ धारा 338 और दो सौ उनासी के तहत मामला दर्ज किया है और उन्हें मेडिकल जांच के लिए भेज दिया है। पापा कहते थे बेटा बड़ा नाम करेगा, लेकिन जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया कि ये कोई पहला मामला नहीं है जब आदित्य नारायण इस तरह की नकारात्मक खबर की वजह से सुर्खियों में आए हों। अपने पिता के शांत स्वभाव के एकदम विपरीत आदित्य इससे पहले इंडिगो एयरलाइंस के कर्मचारी के साथ लड़ाई करते देखे गए थे। उनका वीडियो भी काफी वायरल हुआ था, लेकिन लगता नहीं है कि उन्होंने उस मामले से कुछ सीख ली थी। याद हो तो उस शर्मनाक वीडियो में अपना काम कर रहे कर्मचारी को बेशर्मी भरे लहजे से कहा था कि तेरी चड्डी नहीं उतारी न मैंने तो मेरा नाम आदित्य नारायण नहीं। उस मामले ने तूल पकड़ा तब जाकर आदित्य नारायण ने उस कर्मचारी से माफी मांगी थी।